जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। अब तक आपको ये खबर तो मिली गई होगी कि Rahul Gandhi की संसद की जो जगह है, जो उनकी पार्लियामेंट्री membership है, वो जा चुकी है। लेकिन कैसा लगेगा आपको ये जान के जब आपको मैं ये बताऊंगा कि ये किसी और कारण से नहीं बल्कि इन्हीं के द्वारा 10 साल पहले फाड़े गए एक अध्यादेश के कारण ही गई। मतलब कि Rahul Gandhi ने कहीं ना कहीं 10 साल पहले ही आज अपनी संसदीय सदस्यता के जाने की नींव रख दी थी। मतलब कि Rahul Gandhi ने अपने पैर पे ही कुल्हाड़ी मारी थी। काफ़ी सारी बातें हैं जो कि आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, तो ज़रा ध्यान से सुनिएगा क्योंकि काफ़ी डिटेल में हम लोग बात करेंगे कि, कि आखिर कैसे Rahul Gandhi खुद के साथ हुई इस हरकत के लिए कहीं ना कहीं खुद ही जिम्मेवार भी हैं। modi surname को लेकर आपत्तिजनक टिप्पणी के मामले में सूरत की एक अदालत ने congress के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi को आपराधिक मानहानि का दोषी ठहराया। court ने उन्हें दो साल की जेल की सजा सुनाई है। हालांकि court ने Rahul Gandhi को जमानत देते हुए सजा के अमल पर 30 दिनों तक की रोक भी लगा दी ताकि congress नेता फैसले के ऊपर अदालत में चुनौती दे सकें। Rahul Gandhi के सजायाफ्ता होने और दो साल की सजा के फैसले के साथ ही उनकी वायनाड से लोकसभा की सदस्यता भी जा चुकी है। सुप्रीम court ने जुलाई 2013 के अपने एक ऐतिहासिक फैसले में कहा कि अगर किसी जनप्रतिनिधि, मतलब कि सांसद, विधायक, विधान परिषद सदस्य को किसी मामले में कम से कम दो साल की सजा होती है तो उसकी सदस्यता तत्काल प्रभाव से खत्म हो जाएगी। खास बात यह है कि केंद्र की तत्कालीन मनमोहन सिंह ने सुप्रीम court के फैसले को पलटने के लिए उसी साल अध्यादेश लाने की कोशिश की थी, लेकिन तब Rahul Gandhi ने उसे बकवास बताते हुए उसकी प्रति को फाड़कर फेंक दिया था। मतलब कि अपनी ही पार्टी के द्वारा लाए जा रहे अध्यादेश को भाई साहब ने फाड़ दिया था। करीब 10 साल पहले सुप्रीम court ने अपने उस ऐतिहासिक फैसले में जनप्रतिनिधित्व कानून की धारा 8(4 को निरस्त कर दिया था। उससे पहले तक आपराधिक मामलों में दोषी ठहराए जा चुके जनप्रतिनिधियों की सदस्यता तुरंत नहीं जाती थी। उन्हें सजा के ऐलान के बाद तीन महीने के भीतर उसे चुनौती देते हुए ऊपरी अदालत में जाना होता था। ऊपरी अदालत में जब तक उसकी अपील लंबित होती थी तब तक उसकी सदस्यता नहीं जा सकती थी। इतना ही नहीं, अपील पर अंतिम फैसला आने तक उसकी सदस्यता खत्म नहीं हो सकती थी। अगर हाईकोर्ट ने सजा पर मुहर लगा दी तो उसे सुप्रीम court में चुनौती देने पर सदस्यता बच जाती थी। अगर सुप्रीम court ने भी सदस्यता को बरकरार रखा तो रिव्यू पिटीशन लंबित होने तक उसकी सदस्यता बची रहती थी। दोषी प्रतिनिधि की सदस्यता तभी जाती थी जब उसके पास कोई कानूनी चारा नहीं बचता था, यानी अपील पर भी अंतिम फैसला आ जाए और उसमें भी सजा बरकरार रहे। एक तो बरसों ऊपरी अदालत में मामला रहता था। ऐसे मामलों में जब तक सुप्रीम court से रिव्यू पर फैसला आता था तब तक संबंधित जनप्रतिनिधि का कार्यकाल निश्चित तौर पर खत्म हो जाता था। 10 जुलाई 2013 के अपने ऐतिहासिक फैसले में सुप्रीम court ने जनप्रतिनिधित्व कानून की धारा 8(4 को असंवैधानिक ठहराते हुए कहा कि कम से कम दो साल की सजा होने पर जनप्रतिनिधि की सदस्यता तत्काल प्रभाव से खत्म हो जाएगी। इतना ही नहीं, सजा खत्म होने के डेट से अगले छह साल तक वो चुनाव लड़ने के लिए भी अयोग्य होगा।
इस ऐतिहासिक फैसले के बाद 1 अक्टूबर 2013 को सांसद राशिद महमूद की सदस्यता चली गई, जिन्हें एक आपराधिक मामले में 4 साल कैद की सजा सुनाई गई थी। वो पहले ऐसे सांसद थे जिनकी सुप्रीम कोर्ट के ऐतिहासिक फैसले के बाद सदस्यता गई थी। वकील लिली थॉमस और एनजीओ लोक प्रहरी के सचिव लखनऊ के वकील सत्यनारायण शुक्ला ने सुप्रीम कोर्ट में जनप्रतिनिधित्व कानून की धारा 8(4 को चुनौती दी थी। ये धारा सजायाफ्ता नेताओं को चुनाव लड़ने से अयोग्य ठहराए जाने, निर्वाचित सदस्यों की सदस्यता जाने से इस पर आधार पर बचाता था कि सजा के खिलाफ उनकी अपील ऊपरी अदालतों में लंबित है। इस केस को लिली थॉमस केस के नाम से भी जाना जाता है। 10 जुलाई 2013 को सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में ऐतिहासिक फैसला सुनाया। जस्टिस ए के पटनायक और जस्टिस एस जे मुखोपाध्याय की बेंच ने जनप्रतिनिधित्व कानून 1951 की धारा 8(4 को असंवैधानिक बताते हुए निरस्त कर दिया। कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि अगर सांसदों और विधायकों को किसी भी आपराधिक मामले में 2 साल या उससे ज्यादा की सजा होती है तो उसकी सदस्यता तत्काल प्रभाव से खत्म हो जाएगी। सजा पूरी होने के बाद अगले 6 साल तक वो चुनाव भी नहीं लड़ सकता। इतना ही नहीं, जेल में रहते हुए किसी सजायाफ्ता नेता को वोट देने का भी अधिकार नहीं होगा, वे चुनाव नहीं लड़ सकेंगे। खास बात यह है कि लिली थॉमस केस में आज सुप्रीम कोर्ट के ऐतिहासिक फैसले को उसी साल डॉक्टर मनमोहन सिंह की अगुवाई वाली यूपीए सरकार ने अध्यादेश से पलटने की कोशिश करी थी। यूपीए सरकार ने जनप्रतिनिधित्व कानून की धारा 8(4 को बहाल करने के लिए अध्यादेश लाने की कोशिश की। यह भी एक संयोग है कि उस अध्यादेश को बकवास बताते हुए तब Rahul Gandhi ने उसकी प्रति को फाड़ कर फेंक दिया था। आज सुप्रीम कोर्ट के उसी फैसले से Rahul Gandhi की संसद की सदस्यता जा चुकी है। सूरत की अदालत ने अपने फैसले को एक महीने के लिए सस्पेंड कर रखा है। ऐसा इसलिए किया गया ताकि इस अवधि में Rahul Gandhi फैसले के खिलाफ अपील कर सकें। इसलिए एक महीने तक Rahul Gandhi की सदस्यता के ऊपर पहले तो सवाल था, लेकिन अब ये कंफर्म हो चुका है कि भाई यहाँ पर सब कुछ हो चुका है। अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि लोग बोल रहे हैं कि भाई एक समय पर इंदिरा गांधी के साथ भी ऐसा ही हुआ था, उनकी भी सदस्यता को इसी तरीके से हटा दिया गया था, लेकिन 5 साल निलंबित रहने के बाद इंदिरा गांधी ने जब वापसी करी थी तब 2/3 बहुमत उनके पास था। देखिए, कंपैरिजन करने वालों को और चाहने वालों को तो अपना अपना कारण चाहिए होता है, लेकिन मुद्दा यहाँ पर यही है कि Rahul Gandhi की सदस्यता हाल फिलहाल के लिए तो जा चुकी है। ट्विटर की तरफ भी चलते हैं और देखते हैं वहां पर लोग किस तरीके से कमेंटबाजी कर रहे हैं। Rahul Gandhi का ये वीडियो इस समय खासा वायरल हो रहा है।
The arguments that are being made, and I've heard
इस वीडियो में Rahul Gandhi उसी अध्यादेश को फाड़ने की बात कर रहे हैं और बता रहे हैं कि भाई मेरे हिसाब से वो किसी मतलब का नहीं है। थोड़ा सा सुन लीजिए आप,
out. That's my opinion, my personal opinion on the ordinance. I'll repeat it for you. My opinion on the ordinance is that it should be torn up and
मतलब कि उसको फाड़ो और बाहर फेंको। अंकुर सिंह ने लिखा है, if there is anybody to be blamed for Rahul Gandhi's disqualification, it's Rahul Gandhi himself. Had Rahul Gandhi, uh, listened to Manmohan Singh and not forced his views on him to take back his ordinance, Rahul Gandhi won't have been disqualified today. मतलब कि आज जो उनके साथ हो रहा है वो उनके साथ शायद नहीं हो रहा होता। Rahul Gandhi disqualified as a member of Lok Sabha member. Shubhankar Mishra ने भी इसको लेकर लिखा है, just in Rahul Gandhi disqualified as a member of Lok Sabha. Sameer Thakkar ने भी लिखा है कि 9 years back had he not torn the so called nonsense ordinance today, he wouldn't have been disqualified. So the credit of Rahul Gandhi disqualification goes to Rahul Gandhi only. Legend, I see Lalu Prasad Yadav and Manmohan Singh happy today.
लेटर ऑफ डिस्क्वालिफिकेशन भी यहाँ पोस्ट आ गया। Rahul Gandhi candidate in UK नहीं देखना मुझे। Rahul Gandhi BJP is committed a suicidal step, Bhavika ji का लिखना है। One thing is clear, there is a pressure from Adani on Modi to stop Rahul Gandhi. It क्या है, अडानी के चक्कर में Rahul Gandhi को रोका जा रहा है, मतलब कुछ भी। ऋषि बागरी लिखते हैं, it's a decision based on Supreme Court judgment passed in 2013। Manmohan Singh wanted to bring an ordinance against this but Rahul Gandhi had torn that paper. सब याद कर रहे हैं, इनने क्या कहा?
The moment you are convicted in any offense for two years, then your seat, seat will stand, you, your seat will be vacant.
Okay. Hmm. Hmm. So then explain this to us, sir. The Lok Sabha Secretariat has to move, or does this happen automatically?
The law requires it that the
Rahul Gandhi disqualification in PM Modi opposition leaders have become the prime target BJP, while BJP leaders with criminal, uh, uh, antecedents are inducted into the cabinet, opposition leaders are disqualified for their speeches. Speeches के लिए नहीं हुआ है, दूसरी चीज़ के लिए हुआ है। खैर जो भी है, अब ये पूरा मामला जो है अब इस तरीके से सामने आ गया कि Rahul Gandhi कहीं ना कहीं खुद ही इस बात के लिए जिम्मेवार है। आप लोगों का इस पर क्या कहना है comment करके जरूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।